वेल्कम फ्रेंड नमस्कार मैं डॉक्टर प्रदी कमाराब सभी लोगों का बहुत स्वागत करता हूं भाई यू काफी सारे लोगों के लीवर में कैंसर हो जाता है जिसके वो काफी परिशां हो जाते हैं लेकिन काफी सारे लोगों को यह पता नहीं होता है कि लीवर में कैंसर होने के क्या कारण होते हैं, जिसकी बज़े से जिन कारणों से लीवर में कैंसर होता है, उन चीजों से वो बच्चाब नहीं कर पाते हैं, जिसकी बज़े से काफी सारे लोगों के लीवर में कैंसर हो जा जिससे उनकी मौत भी हो जाती है तो भाईयो आज मैं आपको बताऊंगा कि लीवर में कैंसर होने के क्या कारण होते हैं जिसे समझ कर आप बचाब करेंगे और इस विमारी से काफी हथ तक बच पाएं तो भाईयो इस विशह में पूरी जानकारी में आपको इस वीडियो के मा बी या ती के बने रहने पर लीवर में कैंसर हो जाता है लीवर तिरोसिस में लीवर में कैंसर हो जाता है तो गर की बिमारी में लीवर में कैंसर होने का खत्रा काफी होता है लंबे समय तक पैटी लीवर के बने रहने से लीवर में कैंसर हो जाता है ज्यादा सराब दारू या किसी भी प्रकार का अल्कोहल पीते रहने से लीवर में कैंसर हो जाता है मोटापा के होने से लीवर में कैंसर हो जाता है शरीर में आइरन की अधित्ता होने के कारण लीवर में कैंसर हो जाता है विल्सन रोग में लीवर में कैंसर हो जाता है और भाईयो सिगरेट या किसी भी प्रकार की स्मोपिंग को करने से लीवर में कैंसर हो जाता है बहाई ऑ, लिवर में कैंसर होने की सबी कारण होते हैं। तो भाई, अगर आओ बचात करेंगे, तो आप इसी भीमारी से काफी हिद तक बच वाएं। भाई अगर आओ को कैंसर हो गया है, तो आओगो कैंसर अस्पटाल में ही अपना सही इलाज कराएं। उल्टा सिधा इलाज बिल्कुल भी ना करने। भाईयों अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाते हैं भाईयों मुझसे कमेंट करें। मैं आपके हर कमेंट का जबाब चरू दूँगा। नमस्कार।